कि नमस्कार दोस्तों मैं पंडित मनीश चारी हूँ आज आपके लिए कहा हूं बहुत दिल आता हमसा करें सरद्शा उपाई एक ऐसा उपाई जो क्या है कि एक अगोरी विदी अगोरी विदी से क्या है कि निकाला हुआ ये टोंड का है इस विदी को जानने से पहले आप मैं पूरी मेडियो तेकरी है इसी विडियो को अगर देकें गारर को हर वास समझ में आए गार इससे पहले है अगर आप नहीं कि मेरा चैनल सब्सक्राइब तपली सब्सक्राइब किजिए, लाइफ किजिए, सेयर किजिए ताकि और भी आने वाले वीडियो किए है कि आप गैश सके है और सेयर क्रने से आप क्याए कि आप की नहीं तो इस और बहूं तो किसी और का भी जाए कि भला हो उसके क्योंकि दिक्कत परिशानिया आजकर हर इनसान के क्याय की चलती रहती है किसी के किसी चीज़ की दिक्कत है किसी को कि हमारे चैनल के ओपर आपको मिलेगा हर समस्या अगासामादान चाहिए समस्या कैसी भी हो आप मेरे कहा है कि नंबर सबीड पे दिया हूँ उस पर कॉंटक्ट करके आप हमारे से राए भी ले सकते हैं और ये अज की जो मैं मिदी आपको बताने जा रहा है ने अगूरी मिदी पिलकुल कहा है कि आसान सा और सरन सा अब आया है इसके लिए अपने को कहा है कि ज़्यादा चीज की जरूरत नहीं है एक चोरशते की मिटी गंगा जाल और एक आटा और हल्दी और पीरी सर्सों सिर्व कहें कि यहीं पांच शीजों की कियां कि जयरुरत है और इस सीज़से अगर कहें कि आप सरह लीडी से एगर जिर उपाइ कर लिया तो आपका प्यार है वो आपकी दिरफ और आपके कदमों में होगा और फुछी ही गंटों के अंदर होगा पर इस वीदी को कहे कि बिलकुल शान्ती से और एकांथ में बैटके करना है कोई बार का गोई इसके अंदर बीशुनी ही है कोई इसके अंदर टितका नहीं है आप जहां मर्जी अपने घर में बैटके भी कर सकते हैं पर यह वीदी है वो बिलकुल कहे कि सही से अगर करोगे तो आपको क्या कि रहा है कि कामेफ towards और वीदी क्या कि जाने से कि आगे मैं जाके एक मंतर बताऊँ सबसे पहले तो क्या है कि आपने उस मंतर को सिध करना है सिध्य के बगार कि कोई भी मंतर है वो काम नहीं करता है और सिध्य अगर हो सबसे पहले कि जो क्याय कि दिए नबी आपने यह उपाय करना है वहां। उसको कि गंगा के बार पानी के तौड़से और उसे सुधध करना है मुसंसज होता है। तो इसके बाद के अंदर आपने क्या करना है कि सबसे पहले यह आटा, इस आटे से आपने क्या करना है कि स्वास्तिक बनाना है, स्वास्तिक क्या है कि किसी भी धार्वी दिस्तान पे बैठ के अपने घर के अंदर मंदिल में भी बना सकते हैं, कहीं में भी बना सकते हैं, तो इस तरीके से आपने कहा है कि स्वास्तिक बनाना है और स्वास्तिक आप देख रहे हैं बिल्कुल इसी हीदी के अनुसार आपने कहा है कि स्वास्तिक बनाना है और स्वास्तिक बनाने के बाद में तुरंत आपको कहा है कि आपकी समस्या का समधान है वो हो जाएगा चाहे आप आपका बैर कितना भी दूर किया हो, वो तुर्थ आपकी तरफ है, वो आएगा। ठीक है. इसके बाद में आपने किया है कि स्वास्थिक आटे सी ही बनाना है. आटा चाहए गेहूंका हो, महलें किसी अनकाही होना चाहिए. ठीक है, इसके बाद के अंदर आपने क्या करना है? कि जो स्वास्तिक है इसी स्वास्तिक पर कहा है कि जो कहा है कि अपने मिद्धी लगाते हैं वो च्यारक कहा है कि हल्दी की होनी चाहिए हल्दी के बाद के अंदर आपने क्या करना है कि इसी तरीके से इसको कहा है कि कार देनी है अपने समान भी ये बीच के अंदर ये सामक्री है वो भी आपने बीच के अंदर आनी जीए इसी तरीके से आपने कहए कि इसको कार देनी है बिल्कुल दो बाद इसी तरीके से देने के बाद में आपने क्या करना है कि ये जो चार भी जो बनी हुई दिख रहे हैं जिनके उपर आपने पीली सरसो रखनी है बिल्कुल पीली सरसो इसी तरीके से रखनी है जिस तरीके से मैं रख रहा हूँ और आप देख रहे हैं क्योंकि यही सरसो और यह कहा है कि चोरस्ते की मिट्टी है यही आपको कहा है कि काम्यावी है वो दिलाएगे आपका प्यार है आपको तरफ वापस लेके आएगे इसके बाद में क्या करना है ये चोरस्ते की मिट्टी है ये चोरस्ते की मिट्टी को इसी तरीके से आपने क्याए की रखना है बिल्कुल आपके सामने स्वास्तिक हो स्वास्तिक बिल्कुल नदी की यह क्याय कि मिटी हो और इसके बाद में आपने क्या करना है कि इसी को इसी मिटी को क्याय कि इसी तरीके से नमश्कार करते हुए अपने कुल गुरु को इश्ट गुरु को क्याय कि याद करते हुए आपने कहाए कि एक मंतर मैं आपको बताऊँगा जो कहाए कि आपने सबसे पहले सीथ करना है सीथ करने के बाद में आपने कहाए कि इसी मंतर को बिलकुल पवित्तर कहाए कि होके बिलकुल सुथा होके और इसको कहाए कि मंतर को आपका उचारन करना है और सित्वी होने के बाद के अंदर आपने मंतर की जो संख्या है जो उचारण करना है वो कहाए कि ग्यारा बार है ओम नमो नर्सिबाय सर्वे दिश्ट सर्वे सेष्ट मम सर्वे जाय कुरू कुरू वसे मम वसे सिर्फ कहाए कि इतना ही मंतर है जो मंग का सबद कहाए कि उचारण कहाए कि करना है उसी की जिगह कहाए कि उस वेक्ति का कहाए कि आपने नाम लेना है जिसे आप कहाए कि प्यार करते हैं चाहे वो लड़का है चाहे वो लड़की है चाहे वो पत्नी है चाहे आपका कि भी और जोुकिई उन्यक्राइब है कि आपने इससी जिगह पे आपने नमस्कार करते हुए चारे जिगह पे इसे मंतर उचारण करने के बाद में एक एक जिगह पे अपने दिल के उपर हाथ रखते हुए अपने दिल में उस विट्टी को आपने बसाना है जिसे आपने पाना है ऐसके बाद में आपके करना है इसी में फीक और सेष्ड मिली फूई कि यह आप द्यान रखें आप देह रहे हैं इतनी की मिट्टी हो चाये से कर्म हो चाये ज्यादा है अपने nieuwe लेना तो only फि Mayo कहा यह मंतर काय के चाठा होने के वाद में जहां पे उसका घर है उसके घर की देली के पास, उसके गेट के पास, अगर ये कहाए कि इतनी क्विटी वहाँ पे अगर बले दी, तो ये समझेदों कि उत्रुथ आपके पास कहाए कि असर होगा, उत्रुथ वो आपकी तरफ दोड़ा होगा है या सही मिनीश से अलकर लिक, अगर आपका इसे घर अगर उसका दूर है अगर आप नहीं जानते हैं तो उसके तस्वीर होनी जरूरी है उसकी तस्वीर जो कहा है कि लेके और उसके कहा है कि किसी भी विफाबे में या कहा है कि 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 कपड़े में लपेट के ये मिट्टी और उसकी फोटो आप कहा है कि रख सकता है और ये बिल्कुल कि ये टोटका अजमाय हुआ है ये फिल्कुल अगर सहींदी से एकर आपने कर लिया तो ये फिल्कुल मेरी गारेंटी है आपकी समझेगा समयादान हो जाएगा इसी के साथ कि मैं इजार्इच चाहूंगा नमस्कार दोश्तु